नमस्कार दोस्तों, नेपाल की ताकत को भारत ने भी अब जान लिया है और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि नेपाल को बनाया गया है Founding Member of International Big Cat Alliance का आपको बदा दे कि भारत की पहल के तहट गटबंधन में इसका शुबारम किया गया है जिसमें नेपाल के उर्जा मंत्री शक्ती बहादूर बसनेट ने भारत के वन और जलवायू परिवर्तन मंत्री भुपेंदर यादाव को गटबंधन के साथ नेपाल को संस्थापक सदस्ट के रूप में शामिल होने का उलेक करते हुए एक पत्र दिया है और आखिर क्यों भारत नेपाल को इसका एक संस्थापक सदस्ट बना रहा है इसके पीछे चुपा है नेपाल की कड़ी मेहनत क्योंकि नेपाल ने कुछ ऐसा कर दिखाया जो कि दुन्या में कोई नहीं कर सका था स्थानी समदायों, सुरक्षा एजंसियों और संरक्षन भागिदारी के साथ साजेदारी में काम करने वाली नेपाल की सरकार बागु की आबादी को 2010 में 121 से 2022 में 335 तक पहुँचा दी जुकि अपने आप में चौका देने वाला मूव था नेपाल ने 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में पहले बाग सिखर सम्मेलन के दौरान की गई अपनी प्रतिबदिता के अनुसार 2022 तक बागु की आबादी को दो गुना करने के अपने लक्ष को सफलता पूर्वक हांसिल भी किया जिसके चलते नेपाल को इसमें एक बहुत बड़ी महारत हाची रुई है और दिन्या के कई सारे देश स्थानी समुदायों को साथ मिल कर कैसे इन चीजों को करना है वो नेपाल से सीखना चाहते हैं और इसलिए भारती प्धान मंतिर नरेंद्र मोदी ने बाग तेंदुआ, हिम तेंदुआ, चीता, जेगुआर और प्युमा जैसे साथ बड़े बिल्लियों के संरक्षन के उदेश में गटबंधन के शुरुवात की है आपको बदा दे कि भारत ने गटबंधन के लिए 100 मिलियन की गारंटी करत निधी के साथ 5 वर्षों में समर्धन का आश्वाशन दिया है तो ये दोनों ही देशों के बीच में एक बड़ी साजेदारी है जो की होने वाली है